Hello friends, welcome to knowledge mall. और आज की जो वीडियो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो है। करंट अफेयर्स में आपको मिलेंगे टॉपिक 2020 के सभी प्रमुख रिपोर्ट एवं सूचकांक से संबंधित, और जो कि आपको सभी आने वाले 2021 के जो एग्ज़ाम है, चाहे एनटीपीसी के भी एग्ज़ाम हो रहे हैं, चाहे फिर बिहार दरोगा पीटी का एग्ज़ाम होगा, जो भी एग्ज़ाम है, चाहे आप बीपीएससी के भी एग्ज़ाम देते हैं, तो सारे एग्ज़ाम के व्यू से बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो जो चैनल पर नए हैं वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ हमारे ब्लॉग चैनल से जुड़ने के लिए दिए गए हैशटैग पर क्लिक करें और उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर अपना प्यार दें। तो चलिए देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को। तो रिपोर्ट और सूचकांक में ये है मानव विकास सूचकांक 2020, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। तो सबसे पहले जानिए, क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि जो मानव विकास सूचकांक है ये किस संस्था या फिर संगठन के द्वारा जारी किया जाता है। तो मानव विकास सूचकांक ये संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने जारी किया और जिसमें कि टोटल सम्मिलित जो सम्मिलित देश थे उनकी संख्या थी एक सौ नवासी। ये भी पूछ लिया जाता है बहुत बार। तो जिसमें कि प्रथम स्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक तो भारत का स्थान कैमा रहा, शायद ही कभी कभार दूसरा या फिर तीसरा स्थान पूछ लिया जाता है। तो कम से कम आप प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान और भारत का स्थान इतना जरूर याद रखें। तो मानव विकास सूचकांक 2020 में प्रथम स्थान पर जो रहा वो नॉर्वे रहा, दूसरे स्थान पर आयरलैंड रहा और तीसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड रहा और भारत का जो इसमें स्थान रहा एक सौ इकतीसवां स्थान रहा। नेक्स्ट आते हैं कि पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020। तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक को जो है येल विश्वविद्यालय, जो कि इसे पहले विश्व आर्थिक मंच द्वारा तैयार किया जाता था, लेकिन अब जो है ये येल विश्वविद्यालय के द्वारा इसे जारी किया जाता है। तो इसमें टोटल सम्मिलित देश जो हैं वो हैं 180। प्रथम स्थान रहा था इसमें डेनमार्क का, दूसरा स्थान लग्जमबर्ग का, तीसरा स्थान रहा था स्विट्जरलैंड का और अंतिम मुझे इसमें इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने वो भी दे दिया कि अंतिम स्थान इसमें लाइबेरिया का रहा और भारत का स्थान जो है इसमें एक सौ अड़सठवां रहा। ये तो बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे याद रखें, कम से कम प्रथम स्थान और भारत का स्थान जरूर याद रखें। अब तीसरा रिपोर्ट क्या है कि भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2020। तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक जो है ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया गया। इसमें टोटल सम्मिलित देश जो थे उनकी संख्या 180 रही और भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2020 में प्रथम स्थान जो रहा वो डेनमार्क और न्यूजीलैंड इन दोनों का रहा। दूसरा स्थान रहा था इसमें फिनलैंड का, तीसरा स्थान रहा था सिंगापुर का, अंतिम स्थान सोमालिया का। लेकिन भारत का जो इसमें स्थान रहा था वो था एक, सॉरी इसमें भारत का स्थान अस्सीवां स्थान था।
वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020, तो इसे जो है the Economist Intelligence Unit EIU के द्वारा जारी किया गया है। इसमें सम्मिलित देशों की संख्या 167, एक सौ सड़सठ रही, जिसमें कि इस सूचकांक में 165 देशों के और दो क्षेत्रों के लोकतंत्र की मौजूदा स्थिति प्रदर्शित किया गया है। और इसमें जो है सम्मिलित टोटल एक सौ सड़सठ देशों में प्रथम स्थान जो रहा नॉर्वे का रहा, दूसरा स्थान रहा आइसलैंड का, तीसरा स्थान स्वीडन का और अंतिम स्थान जो इसमें रहा ये उत्तर कोरिया का। भारत का इसमें स्थान इक्यावनवां रहा। और हाँ, आप चाहें तो इसका ना स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आ, या फिर आप इसे नोट कर सकते हैं, या दिए गए पीडीएफ जो दिया, दिया जाएगा आप लास्ट में, आप वहाँ से जाके उस पीडीएफ को डाउनलोड करके रख सकते हैं। नेक्स्ट है कि हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2020, तो इसे जो है किया जाता है हेनले और इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के द्वारा इसे इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है सूचकांक को। और इसमें सम्मिलित देश जो इस बार 2020 का था तो इसमें सम्मिलित देश टोटल 199 रहे। प्रथम स्थान इसमें रहा जापान का, दूसरा स्थान रहा सिंगापुर का, तीसरा स्थान रहा साउथ कोरिया का। भारत का इसमें स्थान रहा चौरासीवां। नेक्स्ट है कि खुशहाली रिपोर्ट 2020, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, तो इसे संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क UNSDSN इसके द्वारा जारी किया जाता है। और इसमें सम्मिलित टोटल देश 156 रहे, एक सौ तिरपन देशों का ही रैंकिंग किया गया इसमें लेकिन। और इसमें प्रथम स्थान पर जो रहा ये फिनलैंड का रहा, दूसरा स्थान डेनमार्क का, तीसरा स्थान स्विट्जरलैंड का और अंतिम स्थान अफगानिस्तान का रहा। भारत का स्थान अगर देखा जाए तो खुशहाली रिपोर्ट 2020 में भारत का स्थान एक सौ चौवालीसवां रहा। और ये सारे जो भी सूचकांक दिए जा रहे हैं इसमें सारे बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, तो इसे अच्छे से याद करने की कोशिश ज़रूर करें। नेक्स्ट सूचकांक है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020, तो इसमें यह जो है रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा इस सूचकांक को जारी किया जाता है। और इसमें टोटल सम्मिलित देश 180 हैं। इसमें प्रथम स्थान रहा नॉर्वे का, दूसरा स्थान रहा फिनलैंड का, तीसरा डेनमार्क का, अंतिम स्थान उत्तरी कोरिया का रहा। भारत का अगर इसमें स्थान देखा जाए तो भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां रहा। नेक्स्ट है सूचकांक वैश्विक प्रतिस्पर्धा सॉरी वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020, तो इसे इंडीस इंडीस संगठन या संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें सम्मिलित देश 132 हैं। प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड, दूसरा अमेरिका, तीसरा सिंगापुर और अंतिम स्थान इसमें रहा यमन का। भारत का स्थान इसमें रहा बहत्तरवां।
नेक्स्ट है कि वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020, तो इसे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, कॉलेज विश्वविद्यालय और इंसीड बिजनेस के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल सम्मिलित देश जो रहे 131 रहे। सम्मिलित देश मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर याद नहीं हो पाता तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें चूंकि स्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो याद रख लें कि प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड का रहा, दूसरा स्थान स्वीडन का, तीसरा अमेरिका का, अंतिम स्थान यमन का रहा और भारत का इसमें स्थान रहा 48वां। नेक्स्ट है कि वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2020, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, तो इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें सम्मिलित देश की संख्या एक सौ तिरपन है। प्रथम स्थान रहा है आयरलैंड का, दूसरा नॉर्वे का, तीसरा स्थान रहा है फिनलैंड का और अंतिम स्थान रहा है यमन का। भारत का स्थान इसमें रहा एक सौ बारहवां। नेक्स्ट है जलवायु परिवर्तन सूचकांक 2020, तो इसे German Watch New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के द्वारा जारी किया गया। इसमें सम्मिलित देशों की संख्या छप्पन रहा, जिसमें कि प्रथम स्थान पर रहा स्वीडन, दूसरे स्थान पर डेनमार्क, तीसरे स्थान पर मोरक्को और अंतिम स्थान पर रहा संयुक्त राज्य अमेरिका। भारत का स्थान अगर देखा जाए तो भारत का स्थान इसमें नौवां रहा। नेक्स्ट है वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020, इसे अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर यानी कि जीआईपीसी के द्वारा जारी किया गया है और इसमें सम्मिलित देशों की संख्या तिरपन रही, जिसमें कि प्रथम स्थान यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका का रहा, दूसरा स्थान यूनाइटेड किंगडम का, तीसरा स्थान रहा फ्रांस का और अंतिम स्थान वेनेजुएला का। भारत का जो स्थान रहा इसमें चालीसवां रहा। Ease of doing business index 2020, तो ये विश्व बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, ये 2019 के आंकड़ों के अनुसार दिया गया है, 2020 में इस इंडेक्स को जारी किया गया है। तो ये विश्व बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम के द्वारा जारी किया गया। इसमें सम्मिलित देशों की संख्या 190, जिसमें कि प्रथम स्थान रहा है न्यूजीलैंड का, दूसरा स्थान रहा सिंगापुर, तीसरा स्थान हांगकांग का और अंतिम स्थान रहा सोमालिया का, जिसमें कि भारत का स्थान देखा जाए तो तिरसठवां स्थान रहा। नेक्स्ट है वैश्विक ऊर्जा संक्रमण रिपोर्ट 2020, तो इसे जो है विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF के द्वारा जारी किया गया है और ये सम, इसमें सम्मिलित देशों की संख्या 115, प्रथम स्थान स्वीडन का रहा, दूसरा स्थान स्विट्जरलैंड का, तीसरा स्थान फिनलैंड का और अंतिम स्थान हैती का है, जिसमें कि भारत का स्थान अगर देखा जाए तो चौहत्तरवां है।
नेक्स्ट है वित्तीय गोपनीयता सूचकांक 2020, तो इसे टैक्स जस्टिस नेटवर्क के द्वारा जारी किया जाता है और इसमें सम्मिलित देश 133 रहे, जिसमें कि प्रथम स्थान केमैन द्वीप का रहा, दूसरा स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका का, तीसरा स्थान स्विट्जरलैंड का और अंतिम स्थान कुक द्वीप समूह का रहा। भारत का स्थान देखा जाए तो सैंतालीसवां रहा। और ये जितने भी सूचकांक दिए गए हैं ये बहुत ही एग्जाम के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक ना एक क्वेश्चन इस, इससे मतलब पूछ ही लिया जाता है। नेक्स्ट है कि वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक 2020, तो इसे वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम WF के द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें कि सम्मिलित देशों की संख्या रही बेरासी। प्रथम स्थान रहा इसमें डेनमार्क का, दूसरा स्थान रहा नॉर्वे का, तीसरा स्थान फिनलैंड का और अंतिम स्थान जो रहा इसमें कोस्ट आइवरी का। भारत का स्थान इसमें छिहत्तरवां रहा। वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020, तो इसे जो है कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो कि आयरलैंड की संस्था है, और ये जो है वर्ल्ड हंगर हेल्प ये जर्मनी का एक एजेंसी है ये, और ये आयरलैंड का एजेंसी है, तो ये दोनों संयुक्त रूप से इसे जारी करता है। और इसमें सम्मिलित देश 107 रहे, जिसमें कि प्रथम स्थान रहा बेलारूस का, दूसरा स्थान रहा बोस्निया एवं हर्जेगोविना का, तीसरा स्थान रहा ब्राजील का, अंतिम स्थान इसमें चाड का रहा। भारत का स्थान इसमें चौरानवेवां रहा। नेक्स्ट है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020, तो इसे, इसे जो है institute for economic and peace EIP, ये भी 2019 के घटनाओं के आधार पर है, ये 2020 में जारी किया गया है। तो इसमें सम्मिलित देश एक थे, प्रथम स्थान इसमें अफगानिस्तान का रहा जो कि सबसे अधिक प्रभावित रहा, और दूसरा स्थान इराक का, तीसरा स्थान नाइजीरिया का, और इसमें भारत का स्थान देखा जाए तो आठवां स्थान रहा। नेक्स्ट है मानव पूंजी सूचकांक 2020, तो इसे ह्यूमन डेवलपमेंट प्रैक्टिस ग्रुप एवं विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें कि सम्मिलित देशों की संख्या जो रही एक सौ चौहत्तर रही। प्रथम स्थान रहा इसमें सिंगापुर का, दूसरा स्थान रहा हांगकांग एवं चीन का, और तीसरा स्थान इसमें जापान का रहा, जिसमें कि भारत का स्थान देखा जाए तो एक सौ सोलहवां। तो बस इतना ही इम्पॉर्टेंट जितने भी सूचकांक थे मैंने उस उन सबको दे दिया इसमें। आप उन सारे को याद रखने की पूरी कोशिश करें ताकि आने वाले एग्जाम में आपको पूछे ही जाएंगे एक क्वेश्चन। तो अगर वीडियो पसंद आया तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि इसमें और भी कोई सूचकांक अगर आप जोड़ना था तो वो भी आप बता सकते हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो वेब, Website पे मिल जाएगी या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको Website का, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी ज़रूर करें। धन्यवाद।